मैं थोड़ा हूस टॉक्टर गुर्शेर टॉक्टर कुर्शेर ब्लॉक्स देवेश ठोड़ा स्वागत है आज आपा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक फ्रोजन शोल्डर जिसनों आपा पैरियार्थ्राइटिस और नाल्दी नाली एडेसिव कैप्सुलेटिस और मोटे जाग हो जाना भी कहने है बेसिकली शोल्डर जोएंट है कि शोल्डर जोएंट एक बालण सॉक्ट जॉएंट है जिसदे एक बहुत ही स्ट्रॉंग और फ्लेक्सिबल कवरिंग हुंदी है जिसनों अपां कैप्सूल कहने है और कैप्सूल दे नानाल शोल्डर जोइन्टे वेच साइनोवियल फ्लुड भी हुंदा है जिसदा कम है कैप्सूल और जोइन्ट लूब्रिगेट करना तांकि आपने शोल साइब मेडिकल साइंस आजे तक लिएर नएं कार सकी की कारण है फ्रोजन शोल्डर ते बट फिर भी कुछ फ्रेक्टर्स देदा आर्ते अपागाल कर दे हां जिमें पस्ट कारण है टापटीज टाप्टीज बिछ दे धिखे जाना है फ्रोजन शोल्डर बहुत जादा पा 52-60% diabetes patient, sugar patient नो ही frozen shoulder होंदा है और diabetes patient ती recovery rate बहुत slow है उनना दे बहुत pain रहेगी, capsule tight रहेगा जिस दा recovery rate 6 months तो लेके 2 year 6 मीन तो लेके 2 साल तक इस दा recovery rate होंदा है Number 2 reason आप गाल करांगे immobilization Immobilization means shoulder नो हलोना नी जिमें के आपनी कोई heart दी surgery होई, shoulder दी कोई injury होगी जा कोई भी आपनी होर surgery होई, जिसकार आपा shoulder दी कोई movement नहीं कर दे ता भी frozen shoulder होंदे chances बहुत जादा होगे ने तो आपनी patient नो सलाह होंदी या कोई भी surgery होगे बाट अपने shoulder नो move जरूर कर दे रहना चाहिए नमबर थर्ड, other medical conditions, other medical conditions जिमें hypothyroidism, hyperthyroidism, cardiac disorders, कोई भी दिल दिया बैमारियां और Parkinson disease इनना problems करके भी frozen shoulder होँदे chances बहुत जादा हो देने तो आपनी patient नो सलाह होंदी है, भी shoulder दी movement जरूर करते रहो next video दिवेच आपा डिसक्स कराएंगे frozen shoulder दिया stages और frozen shoulder दिया exercise टेल तक वीडियो देखन ली थोड़ा सारे ना बहुत बहुत थेंक यू अगर थो नू वीडियो चंकी लेगी होँए ता वीडियो नू लाइक करो subscribe करो, comment करो ते share करो, साश्रीकाल जी